Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं लेकर आई हूँ सिर्फ दो चीज़ों से बनी ये स्नैक्स, बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही लाजवाब होती है। तो चलिए इस मज़ेदार से स्नैक्स को बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे लिया एक पैन, उसमें डाला दो कप पानी और एक छोटी चम्मच नमक, एक छोटी चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च और थोड़ी सी गरम मसाला पाउडर। बस इससे ज़्यादा हमें इसमें कुछ नहीं डालना है। और इसे मिक्स करते हैं और एक उबाल आने तक इसका वेट करते हैं। तो लीजिए उबाल आ गया है। अब हमने जिस कप से पानी डाला है उसी कप से मैंने यहाँ पे एक कप सूजी लिया है और उसे थोड़ा-थोड़ा डालते हुए अच्छे से मिक्स करते हुए जाना है और लगातार उसे चलाते रहना, जिससे कि इसमें गुठलियाँ और गांठें ना हो। और इसे फटाफट उसे अच्छे से मिक्स करते हैं। इसे लगातार चलाते रहना है मीडियम फ्लेम पे और इसे अच्छे से इसे मिक्स करना है और एक से दो मिनट के लिए इसे पकने देना है, पर इसे लगातार चलाते ही रहना है। इसे चलाते चलाते इसे बिल्कुल एक डो की तरह बनाना, ये बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाता है और ये बहुत ही जल्दी तैयार भी हो जाती है। तो देखिए इसने पैन छोड़ना शुरू कर दिया है, इसका मतलब ये कंप्लीट हो गया है। अब इस स्टेज पे हमें क्या करना है, फ्लेम को ऑफ कर देना है। और हमने यहाँ पे लिया है दो उबले हुए आलू और मैंने इसे बारीक ग्रेट कर लिया है। अब हमें क्या करना है, सारे आलूओं को लेकर इसमें मिक्स करना है। और इसके साथ ही हमने यहाँ पर लिया है कुछ हरा धनिया और इसे डालने के बाद इसे सूजी के साथ अच्छे से मिक्स करना है। तो लीजिए हमने इसे अच्छे से मिक्स कर दिया, ये डो बिल्कुल तैयार हो गया है। अब इसे एक थाली में इसे ट्रांसफ़र कर लेते हैं और इसे थोड़ा ठंडा होने देते हैं। तो अब हमें क्या करना है, अपने हाथों में थोड़ा तेल लगाकर इसे आटे की डो की तरह अच्छे से मैश करना है। और मैश करने के बाद इसे साइड करके रखते हैं और इसे पूरी तरह से ठंडा करने की ज़रूरत नहीं है। जब आप उसे टच कर सकते हैं तो समझिए ये तैयार हो गया है। बस फटाफट अपने हाथों में तेल लगाएं और उसे आप जैसा भी जिन आकार में उसे बनाना चाहते हैं उसे बनाएं। तो मैं इसे सिंपल गोल टिक्की की तरह ही आकार दे रही हूँ। आप अपने मन चाहे किसी भी शेप में इसे बनाइए, खाने में बहुत ही लाजवाब और बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो फटाफट मैं भी इसे बनाकर तैयार कर लेती हूँ और ये बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाता है। आप चाहें तो इसे बनाकर फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं। जब खाना हो तो इसे गर्मा गर्म फ्राई करें और इसे खाएं। तो लीजिए सारा टिक्की तैयार हो गया और चलिए इसे चलते हैं फ्राई करने के लिए। तो तेल भी हमारा गर्म हो गया है। हमें यहाँ पे तेल ज़्यादा गर्म नहीं रखना है, हल्का गर्म ही रखना है और सारे टिक्के को उसमें डालना है और मीडियम फ्लेम पे इसे गोल्डन होने तक इसे फ्राई करना है। तो सारे टिक्के को हमने डाल दिया, इसे दो तीन मिनट के लिए पकने देते हैं। तो लीजिए ये एक साइड से अच्छे से सिक चुका है। अब इसे सारे टिक्की को हमें आराम से बहुत ही सावधानी से पलट देते हैं और दूसरे साइड भी इसे गोल्डन ब्राउन होने देते हैं।
तो लीजिए हमारा नाश्ता तैयार हो गया है। बहुत ही अच्छा कलर आया है। अब सारे नाश्तों को क्या करना है, हमें निकाल कर एक छन्नी में छान लेते हैं, जिससे कि इसका बचा हुआ तेल सब अच्छी तरह से छन जाए। और ये बहुत ही चटपटा सा नाश्ता बहुत ही कम समय में मिनटों में बनकर तैयार हो जाता है। ये बहुत ही क्रिस्पी बना है। तो चलिए बाकी बचे टिक्की को भी हमें ऐसे ही फ्राई करके निकाल लेना है और इसे भी एक दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पकने देते हैं। बहुत ही अच्छा कलर आ गया है। अब इसे भी तेल को छानते हुए निकाल लेते हैं। तो सारा नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। तो चलिए खाने के लिए बिल्कुल तैयार है और इसकी प्लेटिंग करते हैं। तो बहुत ही लाजवाब, बहुत ही क्रिस्पी नाश्ता मिनटों में बनकर तैयार हो गई है। तो आप भी इसे बनाएं और खाएं, बताएं आपको ये कैसी लगी। ये नाश्ता बहुत ही कम चीज़ों में बनकर तैयार हुई है और ये बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही चटपटी सी बनती है। तो आप जिसे भी खिलाएंगे वो आपकी तारीफ़ करते हुए नहीं थकेंगे। तो आप अपनी मनपसंद चटनी या केचप के साथ इसे सर्व करें। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई होगी तो प्लीज़ इसे लाइक करना और इसे अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। तो फिर से मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर और पूरी रेसिपी देखने के लिए थैंक यू.